दोस्तों, ये Redmi Note 9 Pro mobile है, इसमें चार्जिंग का प्रॉब्लम आ रहा है। ये मोबाइल बिल्कुल भी चार्ज नहीं हो रहा है, अगर कभी हो भी रहा है तो बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है। ये प्रॉब्लम जब मोबाइल के अंदर देखने के लिए मिलती है तो हमें क्या क्या चीज़ें चेक करनी होती है, आज मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। इस मोबाइल को ऑलरेडी मैंने ओपन किया हुआ है और सबसे पहले आपको जब भी प्रॉब्लम आती है तो चार्जिंग जैक के अंदर ये सी टाइप है, जितना भी कचरा होता है सब आपने सही तरीके से साफ़ करके पेट्रोल या क्लीनर की हेल्प से इसको सही तरीके से क्लीन करके देखना है। काफ़ी बार कचरा जाने की वजह से भी प्रॉपर जैक फिट इसमें सॉरी प्रॉपर चार्जर फिट नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से चार्जिंग एक्सेप्ट नहीं कर पाता। अब दूसरी प्रॉब्लम क्या है वो आपको बताता हूँ। अब दूसरे स्टेप की तरफ, इसमें जैक का प्रॉब्लम नहीं है, इसमें प्रॉब्लम कुछ और है, वो बाद में बताऊँगा, लेकिन सीरियल वाइज चलो तो बेटर होगा, क्योंकि बहुत बार ये जो फॉल्ट है किसी के उसमें अलग अलग सेक्शन से आता है, ठीक है। तो हमने चार्जर को इसमें कनेक्ट कर लिया और चार्जर कनेक्ट करने के बाद सबसे पहले हमें वोल्टेज कहाँ पर चेक करनी है, ये देखिए जहाँ पर ये कनेक्टर लगता है, ऊपर पत्ता यहाँ पर कनेक्ट होता है, इसके दोनों साइड को चेक करना है। देखिए प्रॉपरली 5.2 वोल्ट बन रहा है, कोई भी इसमें ऐसा वो नहीं है, इशू नहीं है, बिल्कुल ओके है। अब यहाँ तक वोल्टेज आपने चेक कर लिया, बिल्कुल ओके है। अब आपने इसे चार्जिंग पत्ते को छेड़ना नहीं है, बिल्कुल छोड़ देना है। इसके बाद आप यहाँ पर इसको कनेक्ट कीजिए पत्ते को, जो ऊपर मेन बोर्ड से कनेक्ट है, और पत्ते को ऊपर से खोलकर उस ऊपर ही दोनों साइड को चेक करना है। सबसे लास्ट के जो मोटे टर्मिनल्स होते हैं उनमें वोल्टेज आनी चाहिए। ये देखिए इसमें इसमें भी प्रॉपर है, यानी कि कहीं पर भी बीच में लाइन कोई भी इसमें ब्रेक नहीं है, सब कुछ ओके है। अब जब यहाँ तक मैंने चेक किया तो बिल्कुल ओके था, और उसके बाद फॉल्ट असल में था कहाँ से, बहुत बारीक था बट देखने पर है ना दिखा नहीं, हल्का सा ये यहाँ पर हल्का सा ये टूटा था, ये वाली लाइन हल्का सा टूटी थी, जिसकी वजह से प्रॉपर तरीके से कनेक्ट नहीं हो पाया। अब यहाँ पर अपने करना क्या है, देखिए पत्ता आप बदल नहीं सकते और इसको भी अगर बदल नहीं सकते हैं तो यहाँ पर से एक वायर उठा के आप यहाँ पर जंपर कीजिएगा और दूसरी तरफ से दूसरी तरफ को आपको जंपर करना है। सबसे पहले मैं बैटरी को डिस्कनेक्ट करता हूँ और इसको लगाता हूँ। देखिए इसको लगाया मैंने और यहाँ पर देखिए आपको इसमें जो प्लस माइनस है सही तरीके से ढूंढ लेना है, ठीक है। और जो ये टूटा हुआ है ना वो माइनस का टूटा हुआ है, प्लस का नहीं टूटा है, तो माइनस के वाले को हम जंपर करेंगे। अब सबसे पहले करेंगे क्या, क्या भाई जो नीचे से जो पता आ रहा है पत्ते का जो इस वाला टर्मिनल है, जिस तरफ हमारा ये टर्मिनल टूटा है उधर पर पत्ते के टर्मिनल के जस्ट नीचे हम हल्का सा स्क्रैच करके एक हल्का सा जंपर वायर जोड़ेंगे। मैं जोड़ के आपको दिखाता हूँ। स्क्रैच करके जंपर वायर को जोड़े लेना है। ये नेगेटिव साइड है, जिस साइड टूटा हुआ है वो नेगेटिव साइड है, तो हल्का सा मैंने एक जंपर वायर टाइप का जोड़ लिया है।
तो जोड़ने के बाद अच्छा बहुत पतला भी मत जोड़िएगा क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा एम्पियर लेता है तो वो जल सकता है, जिसकी वजह से फिर से प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है। तो हल्का सा मोटे साइज़ का लीजिएगा जो कि इसके एम्पियर को को सहन करे, कर ले ईजिली। अब हम इसको यहीं पर कनेक्ट कर लेंगे दोबारा से और नीचे भी कनेक्ट कर लेते हैं। और ये जो वायर हमने ली है उसको बॉडी पर कहीं पे भी ग्राउंड को लगा लेना, क्योंकि ये जो साइड है वो हमारे नेगेटिव साइड टूटी है तो उसको हमने ग्राउंड पर कहीं भी जोड़ लेना है। अगर ये पॉजिटिव साइड की टूटी रहती तो फिर पॉजिटिव साइड को ही हमने सही तरीके से जंपर करना रहता। तो ध्यान रखिए जो नेगेटिव साइड है उसको आप बॉडी पर कहीं पर भी ग्राउंड पर दे सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। और चेक सही तरीके से करना है, आप जिसको कनेक्ट कर रहे हैं क्या वो सही तरीके से ग्राउंड के साथ में ही कनेक्ट है या फिर नहीं, ठीक है। तो जिस साइड में कनेक्ट कर रहा हूँ वो नेगेटिव या ग्राउंड का, इसलिए बार बार दोहरा रहा हूँ, गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। गलती करेंगे तो फिर समझ में बाकी काफ़ी लोग प्रैक्टिकल करने के तौर पे ऐसा कर सकते हैं। देखिए जो टेक्नीशियन है जो इस फील्ड पे है उनको तो पता है सही तरीके से कहाँ पर क्या किस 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 तरीके से जोड़ना है, और ज़्यादातर रेडमी पे ही मोबाइल पे आती है प्रॉब्लम, ठीक है। और जो नए नए सीखने वाले ना उनको थोड़ा सा है ना सही सही से बताना पड़ता है, इसलिए भाई गलती ना हो। अब देखिए मैंने जोड़ लिया है और जोड़ने के बाद बिल्कुल एम आई का लोगो आ गया है और चार्जिंग को ले रहा है। अब देखिए एम्पियर भी आप देख सकते हैं, अब स्टार्ट हो गया एम्पियर लेना, डेढ़ एम्पियर से ऊपर जा रहा है, बिल्कुल प्रॉपरली इसको चार्ज हो रहा है और सही तरीके से अभी काम करेगा, ठीक है। ये देखिएगा, और इस वायर को सही तरीके से इधर उधर मत लगने देना। बाकी काम हो गया। वीडियो पसंद।